Welcome back दोस्तों, मैं हूँ पवित्रा और आप देख रहे हैं the sweet botanist. तो दोस्तों, आज मैं बात करूँगी purslane और portulaca के बारे में। तो मैं इनको सारे अपने प्लांट्स को दोस्तों पॉट्स मैंने खाली करूँगी और इसमें मैं नई मिट्टी के साथ और इसमें जो है वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद जो कुछ भी है उसमें खाद मिला के मैं दूसरी मिट्टी में इन सबको रिपोर्ट करूँगी। जैसा कि देखिए दोस्तों, इनका डोरमेंसी पीरियड से अब ये बाहर आ रहे हैं और February चल रहा है, तो इस टाइम हमें इन पे अपना कुछ काम कर लेना चाहिए दोस्तों। इनकी मिट्टी रिपोर्ट कर देनी चाहिए, दोबारा से इसकी कटिंग लगा देनी चाहिए ताकि हम आने वाले वक्त में इनमें बहुत ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावरिंग पा सकें। तो ये मेरे देखिए दोस्तों सारे वेस्ट मटेरियल है जिसमें कि मेरे ये लगे हुए हैं प्लांट। तो जितनी भी डिब्बी डब्बे जो खाली होती हैं, प्लास्टिक की बॉटलें वगैरह, मैंने सब में सब इसमें यूज करी हुई हैं दोस्तों। तो अब मैं सबको इनको खाली कर लूँगी और फिर दोबारा से नई मिट्टी के साथ में इन और इन प्लांट को मैं repot करूँगी। तो इसके बाद देखिए मैंने ये सारे प्लांटर्स खाली कर लिए हैं और अब इसमें मैं मिला दूँगी दोस्तों नई मिट्टी और नई मिट्टी के साथ खाद लगा दे के हम देखिए ये कोको पीट मिलाई है मिट्टी में मैंने और इसमें ये गोबर की खाद है दोस्तों। अगर आपके पास गोबर की खाद ना हो तो आप जो है इसमें वर्मी कंपोस्ट मिला सकते हैं और इस मिला करके आप इसमें थोड़ी सी मैं देखिए दोस्तों इसमें ये देखिए जाइम्स भी मैंने इसके दाने भी डाल दिए ताकि हमारी जो मिट्टी की जो गुणवत्ता होती है वो बहुत अच्छी हो और बहुत अच्छे से हम इसकी अगर मिट्टी बनाएंगे तो हमें दोबारा इसमें कुछ भी मतलब गर्मियों में ज़्यादा कुछ खाद पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और बहुत अच्छे से इसमें फ्लावरिंग होती रहेगी। तो देखिए दोस्तों बहुत सारे पॉट्स हैं जो मैंने सारे खाली कर लिए हैं और सारे ये बोतल प्लांटर्स हैं जो मैंने दोस्तों घर पे ही अपने डीआईवाई प्लांटर्स हैं मैंने बनाए हैं खाली बोतलों से। कुछ में बॉर्नवीटा के डब्बे हैं, कुछ कोल्ड ड्रिंक वगैरह की बॉटलें हैं, जो भी खाली मिल जाता है डब्बा मैं बस इसमें होल करके और मैं ये लगा देती हूँ प्लांट्स। तो ऐसा ही आप भी यूज़ कर सकती हैं, छोटे छोटे प्लांटर्स में लगाएं तो दोस्तों और फिर मैं एक साथ रख दें तो बहुत खूबसूरत लगते हैं। और ये और ये बॉटलें इनको आप हैंग भी कर सकते हैं, तो मैं ऐसा ही करती हूँ। तो मैंने सारे प्लांट्स खाली कर लिए हैं और ये देखिए ये कैलेंडुला इसको भी मैंने खाली कर दिया है, इसके प्लांटर्स को भी। तो अब इसमें थोड़ा सा मैं इसमें फंजीसाइड इस मिट्टी में मिला दूंगी दोस्तों, ताकि वैसे तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा पर मैं थोड़ा सा एक्स्ट्रा केयर की वजह से मिला दिया है मैंने इसमें। और अब ये देखिए ये इस तरह मैंने पॉट में जो मेरा मैंने निकाली थी इसकी मिट्टी में से जो प्लांट्स निकाले थे वही इसमें लगा दिए हैं। मिट्टी खाली करके दूसरी मिट्टी भर ली है मैंने पॉट में।
तो इस तरह और धीरे धीरे जब इसकी कटिंग बढ़ती रहेगी और मेरे पास और भी ज़्यादा और प्लांटर खाली होंगे दोस्तों, अभी तो विंटर समय, विंटर के जो है प्लांट्स लगे हुए हैं तो फिर मैं दोबारा ऐसी कटिंग ले लेके और भी प्लांटर्स में मैं लगाती जाऊंगी। तो एक ये मग में देखिए दोस्तों, इसमें भी लगा दिया है और ये इस तरह से होल करके मैंने एक बॉटल बनाई थी दोस्तों, बहुत सुंदर लगती है इसको अगर हम हैंग कर देते हैं तो। तो इसमें भी मैं cuttings में इसमें भी मैंने लगा दी हैं दोस्तों। और दो साल हो गए थे मेरे सारे प्लांटर्स को मैंने मिट्टी चेंज नहीं की थी, तो इस बार मैंने इसकी मिट्टी चेंज की है। तो अब देखिए दोस्तों, ये दूसरे दिन का है, मैंने इसमें सब में लगा दिए हैं और पानी दे दिया है। तो अब इसकी कटिंग धीरे धीरे ये ग्रोथ करना शुरू करेगी और बहुत जल्दी फ्लावरिंग होगी। कि देखिए इस बॉटल में भी इस तरह से मैंने सारी बॉटल में ये लगा दिए हैं। तो आप February और march में का महीना है दोस्तों, आप भी ये काम कर सकते हैं। अभी आप अपने प्लांट्स की प्रूनिंग कर सकते हैं और जिसको रिपोर्ट करना है तो उनको repotting कर सकते हैं। बहुत अच्छा टाइम है दोस्तों, तो आप भी अपने प्लांट पे इस इस समय दोस्तों गार्डन में बहुत सारा काम है, तो आप भी ये सब कर सकते हैं जैसा कि मैंने किया है। तो बस यही सब शेयर करना था दोस्तों। देखिए सारे मेरे प्लांटर्स मैंने सब में कटिंग लगा दी है, तो तीन से चार दिन में इनकी जो है जड़ें बनना शुरू हो जाएंगी दोस्तों। तो मिलते हैं फिर किसी और टॉपिक के के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Happy gardening.